नमस्कार, मैं ट्विंकल आप सभी के सामने एक बार फिर से उपस्थित हूँ नई नई खबरों के साथ NEWS MOMENT की तरफ से, और स्वागत करती हूँ आपका NEWS MOMENT हिन्दी में। तो बढ़ते हैं खबरों की तरफ। हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी अच्छे होंगे। हमेशा की तरह आज शुक्रवार है और शुक्रवार की को हम कुछ अलग पेश करने जाते हैं। आशा करती हूँ कि आपको वो पसंद भी आएगा। लेकिन हमारी खबरें, खबरों की तरफ बढ़ने से पहले मेरा आप सभी से अनुरोध है कि आप अपने सुझाव, अपने विचार हमारे साथ साझा कर सकते हैं और हमसे संपर्क कर सकते हैं इस नंबर पर जो आपकी स्क्रीन पर दिखाए जा रहे हैं, ताकि हम आपके विचारों को, आपके अनुभवों को लोगों के तक पहुंचा सके और उन्हें सच से अवगत करा सके। तो बढ़ते हैं शुक्रवार की कुछ खास खबरों की तरफ। P S J T V S Asansol, mobile number eight six nine five six zero seven seven zero nine, toll free number one eight zero zero one two three three triple nine double nine. India's first scooter, play smart, play pick. कुछ राज्यों में बढ़ रहा है Dengue. आइए जानते हैं Dengue के बारे में कुछ। मानसून के आगमन के साथ हवा में एक सामान्य उत्साह है। भीषण गर्मी की तपिश से राहत और ठंडक और खुशनुमा मौसम की उम्मीद। लेकिन इस खुशनुमा मौसम और उत्साह के साथ मानसून अपने साथ कई मौसमी बीमारियां भी लाता है। ऐसी ही एक बीमारी है Dengue. भले ही Dengue साल भर प्रचलित हो, लेकिन मानसून के दौरान लोगों को इस बीमारी का खतरा अधिक हो जाता है। यह आर्द्र उष्णकटिबंधीय मौसम, पानी के पोखर और मानसून द्वारा बनने वाले जल निकाय जैसे कारकों के कारण होता है, जो बदले में मच्छरों के लिए प्रजनन स्थल बन जाते हैं, जो इस बीमारी के वाहक हैं। तो क्या Dengue और इसकी शुरुआत के लक्षण के बारे में जानते हैं? Dengue वायरस फ्लेविरिएट परिवार का आरएनए वायरस है या एडिस एजिप्टी प्रजाति के एक प्रकार के मादा मच्छर से फैलता है। यह अन्य वायरल बुखारों की तरह Dengue में तेज बुखार की शुरुआत के लक्षण होते हैं, जो कि 100 डिग्री फ़ारेनहाइट से अधिक होते हैं। साथ ही दो या दो से अधिक लक्षण जैसे सर में दर्द, जोड़ों और मांसपेशियों में दर्द, आंखों के पीछे दर्द, उल्टी, थकान आदि। देर से गंभीर लक्षण में मसूड़ों से खून का आना, पेशाब और उल्टी में खून का आना शामिल है। Dengue का निदान आमतौर पर चिकित्सीय रूप से शारीरिक परीक्षण और लक्षण आधारित द्वारा किया जाता है। हालांकि प्रयोगशाला परीक्षण का उपयोग इस करके इसका अधिक सशक्त रूप से निदान किया जाता है, जो Dengue विशिष्ट एंटीज और एंटीबॉडीज की जांच करता है। घबराने की जरूरत तो नहीं है। विशेषज्ञों ने पता लगाया है कि Dengue 19वीं सदी की शुरुआत से होता है। Dengue से पूरी तरह से ठीक हुए मरीज की उपचार और रिकवरी। Dengue का इलाज करने वाली एक विशिष्ट कोई दवा नहीं है। बुखार, दर्द आदि जैसे लक्षणों के लिए उपचार अधिक है। शरीर का द्रव्य प्रबंधन उपचार का मूल है। चरम मामलों के उपचार में शरीर द्वारा खोए गए प्लेट्स को फिर से भरना भी शामिल है। ज्यादातर मामलों में अस्पताल में भर्ती होने की आवश्यकता के बिना घर पर ही रिकवरी का प्रबंधन किया जा सकता है। Dengue को कैसे रोका जा सकता है? Dengue की घटना और प्रसार की रोकथाम के लिए व्यक्ति और समाज दोनों से अधिक समय दृष्टिकोण की आवश्यकता है। ऐसे कई अध्ययन चल रहे हैं जो एक प्रभावी Dengue टीके को बंद बंद हो रहे हैं, लेकिन तब तक रोकथाम ही सबसे अच्छा उपाय है जिसे लिया जा सकता है। एक व्यक्ति के रूप में हम सभी इन सरल सावधानियों को अपनाकर Dengue और अन्य मच्छर जनित बीमारियों को रोक सकते हैं। अपनी त्वचा को उपयुक्त कपड़े से ढकें, मच्छर भगाने वाले मच्छरदानी का प्रयोग करें जो आपके लिए जोखिम को कम करता है, और पानी के ठहराव को कम करें जिससे मच्छर पैदा होते हैं और मच्छर के काटने की संभावना कम होती है। एक समाज के रूप में हमें अपने पर्यावरण को साफ रखने, मच्छरों के प्रजनन के मैदान को कम करने, मच्छरों को कम करने के लिए जैविक एजेंटों और कीटनाशकों का उपयोग करने के नियोजित शहरीकरण का शहरीकरण की आवश्यकता है। फिजियोथेरेपी क्लिनिक पुरुषों एवं महिलाओं दोनों के लिए। यहाँ उपयोग किए जाने वाले मशीनों का नाम है U S T, I F T, T E N S, M S, short wave deep heat, wave wax bath, infrared lamp इत्यादि।
Shripalli G K Roy Sarani, Rupam building, Asansol, Upendranath high school के पास। अधिक जानकारी के लिए आप संपर्क कर सकते हैं Mahua seven zero four seven four five six eight five five पर। आसनसोल मंडल ने आज़ादी के अमृत महोत्सव के भाग के रूप में MoulanaAbulKalamAzad की जयंती मनाई। भारत की आज़ादी के 75 साल पूरे होने के उपलक्ष्य में आज़ादी का अमृत महोत्सव के आयोजन के हिस्से के रूप में दिनांक 11 नवंबर 2021 को पूर्व रेलवे आसनसोल मंडल के मंडल रेल प्रबंधक कार्यालय में प्रख्यात स्वतंत्रता सेनानी MoulanaAbulKalamAzad की जयंती का समारोह आयोजन किया गया। श्री परमानंद शर्मा, मंडल रेल प्रबंधक आसनसोल एवं श्री एम के मीना, अपर मंडल रेल प्रबंधक ने पूर्व रेलवे आसनसोल मंडल के शाखा अधिकारियों और कर्मचारियों के साथ MoulanaAbulKalamAzad के चित्र पर पुष्पांजलि अर्पित की। MoulanaAbulKalamAzad का जन्म 11 नवंबर 1888 को मक्का, सऊदी अरब में हुआ था। आज़ाद एक शिक्षाविद, पत्रकार, स्वतंत्रता सेनानी और लेखक थे। आज़ाद उन महान व्यक्तियों में से एक थे जिन्होंने भारत के स्वतंत्रता आंदोलन की नींव रखने में प्रमुख भूमिका निभाई है। उन्होंने रॉलेट एक्ट 1919 के विरोध में असहयोग आंदोलन को संगठित करने का काम किया और उन्होंने हिंदू मुस्लिम एकता के साथ धर्मनिरपेक्षता और समाजवाद के लिए भी काम किया है। भारत आज़ाद सरकार में आज़ाद भारत सरकार में प्रथम शिक्षा मंत्री थे। भारत में शिक्षा की स्थापना में उन्हों उनके योगदान के लिए 11 नवंबर को उनकी जयंती के दिन राष्ट्रीय शिक्षा दिवस के रूप में मनाया जाता है। उन्नीस में उन्होंने मरणोपरांत भारत के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। 22 फरवरी उन्नीस को दिल्ली में उनका निधन हो गया था। Motion Durgapur Center, session 2022 and 23. Admission open for class 7 to 12 pass, ITI, JEE and NEET. For further information, please contact 9434 8 222 78 or 89 001 000 80.
शिल्पांचल में अवैध रूप से ग्राउंड वाटर लिफ्ट करने वाले पर कार्यवाही। आसनसोल शिल्पांचल में अवैध रूप से ग्राउंड वाटर लिफ्ट करने वाले पर कार्रवाई करने व सरकारी आय बढ़ाने के लिए और एडीडीए के सभा कक्ष में अतिरिक्त जिला अधिकारी डॉक्टर अभिजीत से सेवाले की अध्यक्षता में कल एक बैठक का आयोजन किया गया। बैठक में उपस्थित विभिन्न विभागों के अधिकारियों को एडीएम ने निर्देश दिया कि जिला में जहां जहां लोगों ने अवैध रूप से ग्राउंड वाटर लिफ्ट कर रहे हैं, वहां छापेमारी करके कड़ी कार्रवाई करें। गौरतलब है कि भूजल निकालने के लिए जियोलॉजी विभाग और सिंचाई विभाग से स्वीकृति लेनी पड़ती है। इसके लिए सरकार को शुल्क देना पड़ता है। लोग शुल्क देने व अन्य कारणों से बचने के लिए चोरी छिपे ग्राउंड वाटर लिफ्ट करते हैं, जिसके कारण सरकार को राजस्व का नुकसान होता है। उन्होंने अधिकारियों को इसकी स्वीकृति देने के पूर्व सरकारी गाइडलाइन के तहत सही तरीके से जांच करने का आदेश जारी किया है। जिले के 16 लोगों ने ग्राउंड वाटर लिफ्ट करने के लिए आवेदन किया था, जिसमें एक व्यक्ति के आवेदन को रद्द कर सभी 15 आवेदनों की जांच के बाद स्वीकृति प्रदान की गई। मौके पर सिंचाई विभाग, जियोलॉजी विभाग के अधिकारी, जिला परिषद के कर्माध्यक्ष, आसनसोल नगर निगम एवं दुर्गापुर नगर निगम के प्रतिनिधि उपस्थित थे। सूत्रों का कहना है कि विभिन्न पानी का कारोबार करने वालों की जांच की जाए। Angel Vidya Mandir, a sure way to success. We provide class 8 to 10, class 11 and 12, graduation honors and program. We also provide all types of competitive class. For further information, please contact 9932864067 or 8116183 079. ECL के कुनुस्तोड़िया क्षेत्र में MobileMedicalVan. साकतोड़िया ईसीएल के कुनुस्तोड़िया क्षेत्र में गुरुवार को एक कार्यक्रम आयोजित कर नवागत MobileMedicalVan को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया। इस अवसर पर क्षेत्रीय महाप्रबंधक अनिल कुमार सिन्हा, अपर महाप्रबंधक ए एन नायक, क्षेत्रीय क्रमिक प्रबंधक कुनुस्तोड़िया क्षेत्र मंजूर आलम व क्षेत्रीय क्रमिक प्रबंधक कादड़ा क्षेत्र संजय भौतिक सहित विशेष अतिथि के रूप में महाप्रबंधक ईसीएल मुख्यालय एम के सिंह की उपस्थित रही उपस्थिति रही। साथ ही इस अवसर पर कुनुस्तोड़िया क्षेत्र कार्यालय के अधिकारियों व कर्मचारियों सहित विभिन्न लाभुक ग्राम पंचायतों के प्रतिनिधि भी उपस्थित थे। इस मौके पर एम के सिंह ने कहा कि कुरुस्तोड़िया क्षेत्र समुदाय एक विकास तथा सीएमआर के क्षेत्र में सराहनीय कार्य कर रहा है और उसमें बढ़ोतरी के लिए MobileMedicalVan सहयोगी होगा। इस मौके का महापर, इस मौके पर महाप्रबंधक महोदय ने कहा कि भारत का अमृत महोत्सव के तहत आयोजित इस कार्यक्रम का उद्देश्य नवागत MobileMedicalVan को हरी झंडी दिखाकर रवाना करना है, जो रानीगंज तथा जामुड़िया ब्लॉक के विभिन्न गांवों में जाकर चिकित्सा व स्वास्थ्य संबंधी जागरूकता फैलाने के साथ साथ ग्रामीणों का स्वास्थ्य संबंधी जांच कर उन्हें आवश्यक औषधि भी उपलब्ध कराएगी। महाप्रबंधक महोदय ने निर्देशक क्रमिक श्री गौतम चंद्रा दे की विशेष पहल एवं दिशा निर्देश के लिए धन्यवाद दिया। इस वैन के लिए उन्होंने ईसीएल के सीएमडी प्रेम सागर मिश्रा को धन्यवाद देते हुए इसे जुड़ी सभी अधिकारियों और कर्मचारियों के प्रति आभार व्यक्त किया है। Coaching for medical NEET AIIMS entrance exam by D K Lal sir. For further information please contact nine eight three two eight two nine four seven five. मृतक की पहचान रानीगंज थाने के बल्लभपुर के पाल पालपारा निवासी चौवालीस वर्षीय मंगल बौरी के रूप में हुई। मृतक पेशे से राजमिस्त्री था। आसनसोल जिला अस्पताल में आज दोपहर पोस्टमार्टम किया गया। पुलिस सूत्रों के मुताबिक राजमिस्त्री मंगल बौरी सिरसोल और उसके आसपास काफी समय से काम कर रहा था। इलाके के कई लोग उसे जानते हैं। गुरुवार की सुबह शीरसोल के निवासी ने नमू बांध या खुले मुंह के खदान से बने तालाब के पानी में एक विशेष व्यक्ति का शव तैरता देखा। अमूमन इलाके में अशांति फैलती है। खबर मिलते ही पुलिस व रानीगंज थाने के पंजाबी चौकी क्षेत्र में आ गई। काफी मशक्कत के बाद शव को तालाब से निकाला गया। बाद में खबर बाद में खबर भरी कि लोगों ने आकर शव की शिनाख्त की, लेकिन किसी तरह से किसी तरह वह तालाब के पानी में गिर गया और डूब गया। सांझ के बाद कोई तालाब के किनारे यात्रा नहीं करता है, इसलिए किसी को पता नहीं चला। सुबह आसपास के लोगों ने शव को तैरता देखा। पुलिस ने घटना में अस्वाभाविक मौत का मामला दर्ज किया है, क्योंकि परिवार की ओर से कोई शिकायत दर्ज नहीं की गई है। पूर्वी रेलवे के आसनसोल मंडल के दो अलग अलग घटना में दो लोगों की मौत हुई। दोनों घटनाएं आसनसोल के निमचा और अंडाल सेतिया खंड के सिंदुली स्टेशन के पास बुधवार दोपहर की रात की है। मृतक की पहचान आसनसोल दक्षिण थाना के काली पहाड़ी निवासी सागर गौप, जिसकी आयु 31 वर्ष और पांडेश्वर थाना की नीमसार चंदन बंडियाकर वर्ष 23 के रूप में हुई है। गुरुवार सुबह आसनसोल जिला अस्पताल में दो शव का पोस्टमार्टम किया गया। रेलवे पुलिस सूत्रों ने बताया है कि चंदन वंड्याकर और सागर गो बुधवार दोपहर अंदर सेठिया खंड में सिंदौली स्टेशन के पास और आसनसोल में नीमचार के पास रेलवे लाइन पार कर रहे थे और उसी दौरान एक्सप्रेस ट्रेन की चपेट में आ गए और उनकी घटनास्थल पर ही मौत हो गई। Abhinav Ginni House at K N Mukherjee Lane, Asansol. Telephone number zero three four one two three one one nine two zero. Mobile number nine nine three three nine nine zero four four two. It deals in diamond, gems and stones, gold hallmark jewelleries, silver items and utensils, zodiac power item. और अब पेश है हमारे चैनल से संबंधित हमारे चैनल से संबंधित भाषा हिंदी में कविता। मैं तो कलम में आग हूँ और आग से बेदाग हूँ। संगीत में सुर राग हूँ, अपने वतन का भाग हूँ। मैं गंध हूँ, मैं हर चमन में, पुष्प में पराग हूँ। मैं अभागा आग हूँ, बैराग हूँ, मैं आग हूँ। हर तरफ से फूकता हूँ शुद्ध होने के लिए, ठोकता हूँ हर तरफ से बुद्ध होने के लिए, फेंकता हूँ ज्ञान जल अनिरुद्ध होने के लिए, खुल के गाता हूँ भयंकर क्रुद्ध होने के लिए। मेरे देश में ईंधन तो है, आग गायब हो गई है। शमशीर में जो धार थी, जाने कहाँ अब खो गई है। खुशहाल थी ये कौम, दबती जा रही है, रो रही है। बन गया मरघट वतन, कैसी गति ये हो रही है। अब तो नौ अब तो यौवन का भरोसा रुग्णता में खो रहा है।
आशिकी में मर गया, बस लाश ही को ढो रहा है। हर मज़हब झगड़े में देखो, बीज कैसे बो रहा है। आग है पर आग को भी देख ईंधन रो रहा है। लुट गया यौवन वतन का बीथी का चौराहे में। घुट गया संसार, घुट गया संस्कार पश्चिम सभ्यता के साये में। धर्म की जो संस्कृति थी, लुप्त होती जाएगी। आने वाली पीढ़ियाँ संस्कार खोती जाएगी। मेरी कलम में आग है, तेरे इलम में आग है। घर में देखो नाटकों में और फ़िल्मों में आग है। बंदों ने देखी बंदगी में और बलम में आग है। छोड़ दो कश्मीर मेरा, यरूशलेम में आग है। कोशिश है कि फिर लगा दूँ आग पूरे देश में। खुद मिलेंगे खाक में, फिर का परस्ती भेष में। अस्तित्व भी मिट जाएगा, खेलता है द्वेष में। फिर दिखेगा शुद्ध मानव आग के अभिलेख में। और अब बारी आज के एसएमएस ऑफ़ द मोमेंट की। Teaching by tongue can be prescribed but by good deed can stay stronger. ज़ुबान से पढ़ाने से पसीना आ सकता है, लेकिन अच्छे कर्मों से मज़बूत बने रहा जा सकता है। खबरों का सिलसिला यहीं समाप्त होता है। वक्त हो गया है आपसे विदा लेने का। हमें दीजिए इजाज़त। हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और आगे की आधी सूचना के लिए घंटी वाले आइकन को पुश करना।